Hello friends, welcome to the Study Hunts. दोस्तों, अगर आपने Study Hunts को यूट्यूब पे Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों हमें Subscribe कर लीजिए ताकि हमारे जो लेटेस्ट वीडियो हों वो आपको मिलते रहें। दोस्तों, आज है 14 फरवरी 2024 और दोस्तों आज देश और राज्यों से ऐसे कौन-कौन सी बड़ी खबरें आ रही हैं जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। दोस्तों, जो पहली खबर है वो जो यूपीआई है अब ग्लोबल लेवल पर हो गया है। मीन्स ये सेवन अब कंट्रीज़ में अवेलेबल हैं। ये कंट्रीज़ दोस्तों कौन-कौन सी हैं? फ्रांस है, यूएई है, सिंगापुर है, नेपाल है, श्रीलंका है, मॉरिशस है और भूटान है। नेक्स्ट खबर है दोस्तों, डिजिटल क्षेत्र में इनोवेशन व क्रिएटिविटी को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने नेशनल क्रिएटर्स अवार्ड, राष्ट्रीय रचनाकार पुरस्कार जिसे हिंदी में बोलते हैं, शुरू करने की घोषणा की है। तो काफ़ी अच्छा है, जो क्रिएटर्स हैं उनके लिए भी अच्छा है, ये अवार्ड उनको मिल सकता है। नेक्स्ट दोस्तों कि सिंधु गणपति को दक्षिणी रेलवे की पहली ट्रांस वुमेन ट्रैवलिंग टिकट परीक्षक, जिसको टीटीई के रूप में नियुक्त किया गया है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है दोस्तों, क्योंकि ये पहली ट्रांस वुमेन हैं जिनको इस पे पोस्टिंग दी गई है। नेक्स्ट दोस्तों, माइक्रोसॉफ्ट से खबर है कि माइक्रोसॉफ्ट दुनिया की सबसे मूल्यवान कंपनी बन गई है। माइक्रोसॉफ्ट का मार्केट कैप जो है वो 3.125 ट्रिलियन डॉलर यानी करीब 259.42 लाख करोड़ पहुंच गया है। तो ये काफ़ी मूल्यवान कंपनी अब दुनिया भर की बन गई है। तो आपसे पूछा जा सकता है कि कौन सी कंपनी है, आपको ऑप्शन में दे सकते हैं कि ओरेकल है, फेसबुक है, Twitter है या माइक्रोसॉफ्ट है। तो आपको माइक्रोसॉफ्ट याद रखना है, यही सही आंसर है। नेक्स्ट खबर दोस्तों आपके करियर से है कि अगर आपने यूपी पुलिस कांस्टेबल 2024 का फॉर्म भरा था तो उसका एडमिट कार्ड रिलीज हो गया है। आप एडमिट कार्ड हमारे Studyhunts डॉट कॉम पे जा करके वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये भी इंपॉर्टेंट खबर है कि अगर आपने अभी तक डाउनलोड नहीं किया तो प्लीज़ दोस्तों अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लीजिए। लास्ट खबर दोस्तों है आज की कि 14 फरवरी को पुलवामा आतंकी हमला हुआ था, इसलिए हम लोग स्मृति दिवस मनाते हैं उनकी शहीदों की याद में। तो दोस्तों मिलते हैं कल एक नई वीडियो में, तब तक इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल को Subscribe करिए। जय हिंद, जय भारत।